नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल Teacher's Way में। दोस्तों Teacher's Way एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां पर आप टीचर्स से जुड़ी हुई एग्जाम की तैयारी कर सकते हो, चाहे बीएड एंट्रेंस एग्जाम हो, टेट सीटेट का एग्जाम हो, यानी कि अगर जो आपको आगे भी एग्जाम देना टीचर से जुड़ी तो आप चैनल को सब्सक्राइब करके जाना, ठीक। और बीएड एंट्रेंस एग्जाम का भी फॉर्म डाला है, पहला पार्ट आपको मिल चुका है जीके का। जीके की बात करें, आपको आर्ट साइंस वाले जितने भी बच्चे हैं उनके लिए सौ नंबर की बात हो जाती है और हिस्ट्री से अच्छे खासे क्वेश्चन आते हैं और हिस्ट्री को पूरा अच्छे से कंप्लीट करेंगे। हम सिर्फ उतना ही पढ़ेंगे जितने आपके एग्जाम में क्वेश्चन आ जाए, बाहर एक्स्ट्रा हम कुछ भी नहीं पढ़ेंगे। मैंने हाथ पहले ही खड़ा करके बता दिया था आपको, ठीक। तो हम पहला क्लास कर चुके हैं, ये दूसरा क्लास है। आज हम पढ़ेंगे पाषाण काल। पाषाण का मतलब क्या होता है? पत्थर। पाषाण का मतलब पत्थर होता है। क्या पत्थरों का काल होता है? भाई ये कैसे पाषाण काल नाम आया? तो औजारों की बनावट के आधार पर यहाँ पे इसे पत्थर काल, पाषाण काल या हम बोलते हैं प्रस्तर युग, ठीक है। तो यहाँ पे बात करें पाषाण काल को जब हम पढ़ते हैं तो पाषाण काल को हम तीन भागों में बांट के पढ़ते हैं। एक तो पूरा पाषाण काल, एक तो मध्य पाषाण काल, एक तो नव पाषाण काल। पूरा पाषाण काल, मध्य पाषाण काल, नव पाषाण काल में बांट के पढ़ते हैं। पूरा पाषाण काल, मध्य पाषाण काल और अगर जो हम बात करें आधुनिक या फिर नव पाषाण काल में, इसमें कौन कौन सी घटनाएं कब कब हुई थी, कैसे कैसे हुई थी, इससे रिलेटेड क्वेश्चंस आपके पूछे जाते हैं। जैसे क्वेश्चन आएगा कि पहिए का आविष्कार कब हुआ था, आग का आविष्कार कब हुआ था, मानव द्वारा प्रयोग में लाई गई प्रथम धातु कौन सी थी, ठीक है, मानव द्वारा सर्वप्रथम पालतू पशु किसे बनाया गया था। तो इस प्रकार के क्वेश्चंस आपके यहाँ पे बन सकते हैं। तो आइए देखते हैं, आइए शुरू करते हैं। मैंने बोला कि मैं जितना पढ़ाऊं सिर्फ उतना पढ़ लेना, इससे बाहर क्वेश्चन आपके एग्जाम में नहीं जाएगा। सबसे पहले हम पूरा पाषाण काल की बात करें, पूरा पाषाण काल की बात करें, इस काल में जो मनुष्य था, जो जान आदि मानव कह सकते हैं भाई, जब उनको ज्यादा नॉलेज नहीं, उनको क्या मतलब था, उनको मतलब था भाई घूम रहे हैं, खुला नंगा होके घूम रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं, कोई टेंशन नहीं, कोई रोजगार नहीं, कुछ भी नहीं, बस देखो पत्थर लो, रगड़ो, हथियार बनाओ, नुकीला हो गया ना, जहां पे जानवर देखो भक्क दे मारो, मारो, मार के खा लो, बस खा लो, जो बचे उसको इकट्ठा कर लो, यही काम था उनका। मस्त खाते थे, ऐस ऐस करके घूमते थे, कोई टेंशन नहीं, कोई वो नहीं, ना मोबाइल ना टीवी, किसी से कोई मतलब नहीं। तो हम बात करें अगर जो पूरा पाषाण के, तो इस काल में हमारे पूर्वज क्या थे? हमारे पूर्वज ही थे। चलो, हमारे पूर्वज जंगलों में रहते थे, घाटियों में रहते थे, गुफाओं में रहते थे। भाई घर कहाँ से बनाएंगे, कोई मतलब ही नहीं है। आज यहाँ कल वहां, घुमक्कड़ी घुमक्कड़ी स्वभाव के लिए थे, ठीक है। तो चलो, तो इस काल में हमारे पूर्वज जंगल में, घाटियों में, गुफाओं में रहते थे। इस काल के लोगों का मुख्य कार्य क्या था? शिकार करना, ठीक। जीवन कैसा था? खाद्य संग्राहक, इकट्ठा करना। इस काल की सबसे महत्वपूर्ण घटना अग्नि का आविष्कार, ठीक। और चित्रकारिता भी के साक्ष्य मिले थे। चित्रकारिता के साक्ष्य की बात करें तो मध्य प्रदेश में आपका भीमबेटका की गुफा पड़ती है, वहां से चित्रकारिता के साक्ष्य भी देखने को मिल जाते हैं, ठीक। प्रथम औजार कौन सा क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। प्रथम औजार जो मानव द्वारा प्रयोग किया गया था वो हैंड एक्स था, ठीक है। हस्तकुंठार हिंदी में बोलते हैं, हस्तकुंठार, ठीक है, हाथ की कुल्हाड़ी थी। साक्ष्य कहाँ से मिले थे? तमिलनाडु के अति पलक्रम ने, अति पलकप्पम से, ठीक है। अतिर पक्कम से, अतिर पक्कम से, ठीक, ध्यान रखिएगा। मानव द्वारा प्रयोग में लाई गई प्रथम धातु कौन सी थी? ये इंपॉर्टेंट है, तांबा, तांबा। और मानव के साथ पहली बार तमिलनाडु के पल्लवरम नामक स्थान से मिले थे, पल्लवरम नामक स्थान से मिले थे, ठीक है, पल्लवरम नामक स्थान से मिले थे, याद रखिएगा। चलिए ठीक है, चलिए तो ये याद हो गया। यहाँ से कौन कौन से क्वेश्चन बन सकते हैं, एक बार हम रिकैप कर लेते हैं। तो सबसे पहला क्वेश्चन यहाँ पे बनेगा कि इस काल के लोगों का, पूरा पाषाण काल के लोगों का प्रमुख कार्य क्या था? शिकार करना। अग्नि का आविष्कार कब हुआ था? पूरा पाषाण काल। चित्रकारिता के साक्ष्य कहाँ से मिले थे? मध्य प्रदेश के भीमबेटका गुफा से। चौथा क्वेश्चन बनेगा, भीमबेटका की गुफा कहाँ स्थित है? मध्य प्रदेश में। प्रथम औजार मानव द्वारा प्रयोग में लाया गया कौन सा था? हस्त कुठार या हाथ की कुल्हाड़ी या हैंड एक्स, ठीक है। इसके बाद मानव द्वारा प्रयोग में लाई गई प्रथम धातु थी तांबा। तो ये सारे क्वेश्चन आपके यहाँ पे बन सकते हैं पूरा पाषाण काल से। मध्य पाषाण काल की बात करें, छोटा सा था, छोटा सा था, ठीक है, बहुत जल्दी खत्म हुआ। इसमें भी आपका समूह में निवास करते थे। इसका एक ही महत्वपूर्ण घटना याद रखिएगा, पशुपालन। पशुपालन आ गई तथा क्वेश्चन आता है प्रथम पालतू पशु कौन सा था? मानव द्वारा प्रथम पालतू पशु कौन सा था जिसे पालतू बनाया गया था? प्रथम पालतू पशु था कुत्ता था। कौन सा था? कुत्ता था। प्रथम पालतू पशु किसे बनाया गया था? कुत्ता था। इस काल की ये एक सबसे महत्वपूर्ण घटना थी, ठीक है। तो ये देखो, इसमें औजारों का जो आकार था वो छोटा हो गया था, इसलिए मध्य पाषाण काल को सूक्ष्म पाषाण काल भी बोलते थे, ठीक, सूक्ष्म पाषाण काल भी बोलते थे। बाकी यहाँ से कुछ और इंपॉर्टेंट नहीं है। आगे चले हम नौ पाषाण काल की, तो नौ पाषाण काल बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि इस काल में हमारे पूर्वजों ने, हमारे पूर्वज जो थे इन्होंने सर्वाधिक विकास किया था। सर्वाधिक विकास क्या भाई, जो वो घुमक्कड़ी स्वभाव के रहते थे उनमें अस्थायी निवास की प्रवृत्ति आ गई। कृषि का आविष्कार कर लिया था भाई, जब खेती बाड़ी करेंगे तो अपना खेत छोड़ के थोड़ी जाएंगे कहीं, हाँ, कृषि का आविष्कार कर लिया था। इस काल में जो आदि मानव थे या हमारे पूर्वज थे, उत्पादक के साथ उपभोक्ता भी बन गए। मिट्टी के बर्तन का आविष्कार किया था, या इसे मृद भांड भी बोलते हैं, मृद भांड का आविष्कार कर लिया था, पहिए का आविष्कार कर लिया था। कृषि के प्राचीनतम साक्ष्य, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है दोनों। कृषि के प्राचीनतम साक्ष्य कहाँ से मिले, कृषि के प्राचीनतम साक्ष्य कहाँ से मिले, ये दोनों क्वेश्चन आपका बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक। तो आपके कृषि के प्राचीनतम साक्ष्य बलूचिस्तान से मिले, कहाँ से? बलूचिस्तान से मिले, ठीक है, बलूचिस्तान से कृषि के प्राचीनतम साक्ष्य देखने को मिले थे। इसके अलावा अगर जो मैं पूछूं आपसे, चावल के प्राचीनतम साक्ष्य कहाँ से मिले थे? इलाहाबाद के कोल्डिहवा से, इलाहाबाद के कोल्डिहवा से चावल के प्राचीनतम साक्ष्य देखने को मिले थे। तो याद रखिएगा, नौ पाषाण काल की प्रमुख घटनाएं, अस्थायी निवास की प्रवृत्ति आ गई थी, कृषि का आविष्कार कर लिया था, उन्होंने मिट्टी के बर्तन बनाना सीख लिया था, इसके अलावा पहिए का आविष्कार कर लिया था। चावल के प्राचीनतम साक्ष्य कहाँ से मिले? क्वेश्चन डायरेक्ट पूछेगा, इलाहाबाद के कोल्डिहवा से। कृषि के प्राचीन कृषि के प्राचीनतम साक्ष्य कहाँ से मिले थे? तो ये बलूचिस्तान से मिले थे। और कहाँ से मिले थे? बलूचिस्तान से और आपका मेहरगढ़ से, बलूचिस्तान से और मेहरगढ़ से मिले थे। बलूचिस्तान हो या मेहरगढ़, बलूचिस्तान के मेहरगढ़ से, ठीक है, सॉरी ये बलूचिस्तान के मेहरगढ़ से, ठीक, ये ये दो पाकिस्तान में स्थित है। कहाँ पे? पाकिस्तान में स्थित है, वर्तमान पाकिस्तान में, ठीक। चलिए, अब अगर जो हम बात करें आद्य ऐतिहासिक काल, तो हड़प्पा की बात करें, इसमें सिंधु घाटी सभ्यता है, कांस्य युगीन सभ्यता आ जाती है। इसके बाद हम यहाँ पे वैदिक सभ्यता पढ़ेंगे। वैदिक सभ्यता यहाँ से क्वेश्चन बनते पहले हमारा हड़प्पा सभ्यता आता है, उसके बाद वैदिक सभ्यता आता है। हड़प्पा सभ्यता की बात करें, ये कहते हैं हमारी नगरीय सभ्यता थी, नगरीय सभ्यता थी, विकसित सभ्यता थी। लेकिन हड़प्पा के बाद कोई सभ्यता आए अगर जो पहले नगरीय थी तो क्या ये ग्रामीण हो जाएगी? नहीं, ये तो कहना मुश्किल हो जाता है। लेकिन जाहिर सी बात है यहाँ पे जो ये ग्रामीण सभ्यता थी, पता नहीं क्या ऐसा रीजन था कि हम आज जी रहे हैं, हम आज बहुत विकसित हो चुके हैं, क्या हमारी आने वाली पीढ़ी आ, सीधे पीछे चली जाएगी? ये कहना मुश्किल हो जाता। लेकिन ये थी हड़प्पा सभ्यता, हमारी नगरीय सभ्यता थी, विकसित सभ्यता थी, लेकिन वैदिक सभ्यता जो कि बाद में आई, ये ग्रामीण सभ्यता थी, डेवलप्ड नहीं थी, विकसित नहीं थी। ठीक, चलिए, हड़प्पा सभ्यता का सबसे प्राचीन प्रचलित नाम कौन सा था? सिंधु घाटी सभ्यता। हड़प्पा सभ्यता की बात करें, सबसे प्राचीन और प्रचलित नाम कौन सा था? सिंधु घाटी सभ्यता। हम सभ्यताओं की ही बात कर रहे हैं तो कुछ और क्वेश्चन जो बन सकते हैं इसके बारे में भी हम जान लेते हैं। कुछ और क्वेश्चन जो बन सकते हैं इसके बारे में थोड़ा सा हम जान लेते हैं। ठीक, चलिए चलिए देखते हैं। हम यहाँ पे क्वेश्चंस की बात कर रहे थे कि हम सभ्यताओं की बात कर रहे हैं, किसकी? सभ्यताओं की बात कर रहे हैं। तो सभ्यता कौन कौन से? चार प्रमुख सभ्यताएं विश्व की थी, चार प्रमुख सभ्यताएं विश्व की थी, इनके बारे में हम जान लेते हैं। तो चार प्रमुख सभ्यता की बात करें, विश्व की चार प्रमुख सभ्यता, तो सबसे पहले हम बात करेंगे मैसोपेटो मैसोपोटानिया, मैसोपोटानिया की सभ्यता। ये आप लिख लीजिएगा या तो अभी याद कर लीजिएगा। मैसोपोटानिया की सभ्यता की बात करें, ये किस नदी के, जो भी सभ्यताएं विकसित हुई थी, जो भी सभ्यताएं बनी थी, वो किसी ना किसी नदी के किनारे बनी थी। तो मैसोपोटानिया की सभ्यता दजला व फरहा नदी के किनारे, दजला व फरहा नदी के किनारे, ठीक। और यहां से इंपॉर्टेंट ये है भाई, मैसोपोटानिया की सभ्यता विश्व की सबसे पुरानी सभ्यता मानी जाती है। विश्व की सबसे पुरानी सभ्यता कौन सी सभ्यता मानी जाती है? मैसोपोटानिया की सभ्यता। इसके बाद अगर जो हम आते हैं, हम भारत की सभ्यता की बात करें, भारत की सभ्यता, भारत की सभ्यता की बात करें, भारत की सभ्यता हमारी किस नदी के किनारे स्थित है? सिंधु, सिंधु नदी के किनारे बनी स्थित है, इसी कारण से हमें सिंधु घाटी सभ्यता बोलते हैं। और इसके बाद अगर जो हम बात करें मिस्र की अर्थव्यवस्था, कहाँ की? मिस्र की अर्थव्यवस्था नहीं, मिस्र की सभ्यता, मिस्र की सभ्यता ये आपका किस नदी के किनारे स्थित है? ये नील नदी के किनारे स्थित है। और अगर जो हम बात करें सबसे जो नई सभ्यता है, चीन की सभ्यता, चीन की सभ्यता ये किस नदी के किनारे है? ये हांग हो, हांग हो, हांग हो नदी, हांग हो नदी के किनारे स्थित है। ठीक, तो याद रखिएगा मैसोपोटामिया की सभ्यता ये आपका दजला और फरहा नदी के किनारे स्थित है। भारत की सभ्यता सिंधु नदी के किनारे स्थित है। इसके अलावा मिस्र की सभ्यता नील नदी के किनारे स्थित है। चीन की सभ्यता हांगहो नदी के किनारे स्थित है। सबसे पुरानी सभ्यता विश्व की कौन सी है? तो याद रखिएगा मैसोपोटामिया, सबसे पुरानी सबसे पुरानी, ये क्वेश्चन कई बार पूछा गया है, विश्व की सबसे पुरानी सभ्यता कौन सी है? मेसोपोटामिया की सभ्यता विश्व की सबसे प्राचीनतम सभ्यता है और पुरानी सभ्यता है। सबसे नई सभ्यता कौन है? नवीन। तो नवीन सभ्यता की बात करें तो ये आपका चीन की सभ्यता है। चीन की सभ्यता सबसे नवीन सभ्यता है। हांगहो नदी की बात करें, इसको येलो रिवर भी बोलते हैं, येलो रिवर भी बोलते हैं, याद रखिएगा, येलो रिवर भी बोलते हैं, याद रखिएगा, ठीक है। चलिए ठीक है, चलिए एक क्वेश्चन है, हड़प्पा के बारे में सर्वप्रथम जानकारी किसने दी? हड़प्पा के बारे में सर्वप्रथम जानकारी किसने दी? हड़प्पा के बारे में सर्वप्रथम जानकारी किसने दी? जानकारी दी थी किसने? ये भी लिख लीजिएगा, चार्ल्स मैसन ने। चार्ल्स मैसन ने सर्वप्रथम जानकारी दी थी हड़प्पा के बारे में। कब दी थी? 1926 में। 1926 में चार्ल्स मैसन ने हड़प्पा के बारे में सर्वप्रथम जानकारी दी थी, ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। किसने? हड़प्पा के बारे में 1926 में चार्ल्स मैसन ने सर्वप्रथम जानकारी कैसे दी? अब हड़प्पा की बात करें, सिंधु की बात करें तो इनकी जो लिपि कैसी थी? तो इनकी लिपि भावात्मक और चित्रात्मक थी। इनकी लिपि कैसी थी? भावात्मक और चित्रात्मक थी, ठीक है। यानी कि ये लिखना पढ़ना नहीं जाते थे, अपने भाव को व्यक्त करते थे और चित्र बना के बता देते थे, ठीक है। चलिए आगे बात करें हड़प्पा सभ्यता के विकास की। देखो हड़प्पा सभ्यता क्वेश्चन है, आकार में कैसा था? आकार में ये त्रिभुजाकार था, त्रिभुजाकार था, कुछ इस प्रकार से फैला हुआ था, कुछ इस प्रकार से फैला हुआ था, तो इसका आकार त्रिभुजाकार था। पुरातत्व विभाग की स्थापना लॉर्ड कर्जन ने कब की थी? 1904 में की थी, जिसका मुख्यालय कहाँ था? नई दिल्ली में। जिसका मुख्यालय कहाँ था? नई दिल्ली में स्थित था, ठीक। अठारह सौ उन्नीस सौ चार में पुरातत्व विभाग की स्थापना की गई थी, ठीक। चलिए इसके बाद बात करें हम यहाँ पे, आजादी के बाद सबसे अधिक स्थल गुजरात में मिले। याद रखिएगा भारत में अगर जो बात करें जो सबसे अधिक स्थल खोजे गए वो गुजरात में मिले, और इस सभ्यता की खोज 1921 में राय बहादुर दयाराम साहनी द्वारा की गई थी, ठीक है। इस समय पुरातत्व विभाग के अध्यक्ष कौन थे? जब ये सभ्यता खोजी गई थी तब 1921 में कौन थे बताइए? John Marshall, sir John Marshall. चलिए ये तो ठीक है, अभी हम आगे थोड़ा सा इसके बारे में जान लेते हैं चूंकि ये इंपॉर्टेंट है। हड़प्पा सभ्यता का विस्तार, हड़प्पा सभ्यता का विस्तार पूरब से पश्चिम ये 1600 किलोमीटर था, ठीक, 1600 किलोमीटर था, और उत्तर से दक्षिण ये 1400 किलोमीटर था, ठीक। तो याद रखिएगा क्वेश्चन यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट है, ये पूछा जाता है कि हड़प्पा सभ्यता का सबसे पूर्वी स्थल कौन सा है? तो हड़प्पा सभ्यता का सबसे पूर्वी स्थल की बात करें तो उत्तर प्रदेश के मेरठ में आलमगीरपुर है। उत्तर प्रदेश के मेरठ का आलमगीरपुर हड़प्पा सभ्यता का सबसे पूर्वी स्थल है। पश्चिमी की बात करें, उधर जाओगे सूत कांगोडोर, सूत कांगाडोर ये आपका पड़ता है दास्क नदी के किनारे बलूचिस्तान, बलूचिस्तान यानी कि जो पाकिस्तान में है, ठीक। तो हड़प्पा सभ्यता का सबसे पूर्वी स्थल आलमगीरपुर मेरठ उत्तर प्रदेश हिंडन नदी के किनारे स्थित है। सबसे पश्चिमी स्थल सूत कांगाडोर जो कि दास्क नदी के किनारे स्थित है, बलूचिस्तान, पाकिस्तान। उत्तर में जाओगे तो मांडा चिनाब नदी के किनारे है, ठीक, जम्मू कश्मीर में। और दक्षिणी स्थल दैमाबाद महाराष्ट्र तक फैला है, दक्षिणी स्थल दैमाबाद महाराष्ट्र तक फैला है, इसको भी देख लीजिए। दैमाबाद महाराष्ट्र की बात करें, ये आपका किस नदी के किनारे स्थित है? ये आपका गोदावरी नदी के किनारे है, गोदावरी। कहीं कहीं इसको प्रवरा नदी भी बोलते हैं, गोदावरी या प्रवरा नदी के किनारे स्थित है, ठीक, गोदावरी या प्रवरा नदी के किनारे है दैमाबाद महाराष्ट्र। तो आपसे पूछे भाई कि सबसे पूर्वी स्थल कौन सा है सिंधु घाटी सभ्यता का? आलमगीरपुर। क्या? आलमगीरपुर कहाँ पे है? मेरठ में। किस नदी के किनारे स्थित है? हिंडन नदी के किनारे स्थित है। सबसे पश्चिमी स्थल सूत कांगाडोर। सूत कांगाडोर कहाँ है? बलूचिस्तान में। किस नदी के किनारे स्थित है? दास्क नदी के, के किनारे स्थित है, ठीक, दास्क नदी के किनारे स्थित है। सबसे उत्तरी स्थल, सबसे उत्तरी स्थल की बात करें तो जम्मू कश्मीर में जाओगे, जम्मू कश्मीर में कौन सा? मांडा। किस नदी के किनारे? चिनाब। सबसे दक्षिणी स्थल नीचे आओगे दैमाबाद। दैमाबाद कहाँ? महाराष्ट्र में। किस नदी के किनारे? प्रवरा नदी या गोदावरी नदी के किनारे स्थित है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। सिंधु घाटी सभ्यता की बात करें, इसके विस्तार का पूरब से पश्चिम कितने किलोमीटर था? 1600 किलोमीटर। उत्तर से दक्षिण कितना था? 1400 किलोमीटर था, ठीक है, क्लियर है ना? याद रखोगे ना इतना याद रखोगे। अगर जो मैं बात करूं सिंधु घाटी स्थल का, तो सिंधु घाटी कहां से कहां तक फैला था? तो सिंधु घाटी भारत में फैला था, भारत में फैला था। इसके अलावा अफगानिस्तान में, अफगानिस्तान में और पाकिस्तान में, पाकिस्तान में। अफगानिस्तान से सिर्फ दो स्थल मिले थे सिंधु घाटी सभ्यता के, सर्वाधिक स्थल भारत से खोजे गए थे। और भारत में कहां से? गुजरात से। भारत में कहां? गुजरात से, ठीक है, क्लियर है, क्लियर है। एक क्वेश्चन और याद कर लीजिए, यहाँ पे एक क्वेश्चन और लिख दे, भारतीय पुरातत्व विभाग का जनक किसे कहते हैं? भारतीय पुरातत्व विभाग का जनक, ये क्वेश्चन कई बार आया है इसलिए मैं लिखवा देता हूं। भारतीय पुरातत्व, भारतीय पुरातत्व विभाग का जनक, भारतीय पुरातत्व विभाग का जनक किसे कहते हैं? भारतीय पुरातत्व विभाग का जनक किसे कहते हैं? क्वेश्चन कई बार आपके एग्जाम में आया हुआ तो इसलिए मैं बता देता हूं। भारतीय पुरातत्व का जनक किसे बोलते हैं? अलेक्जेंडर कनिंघम, अलेक्जेंडर कनिंघम, ठीक। चलिए ये याद कर लीजिएगा, लिख लीजिएगा, ठीक है, क्लियर है। हम आगे चलें। आप वीडियो को फिर से करके जो भी चीजें जैसे लिखी हैं वैसे आप एक बेहतरीन नोट्स भी बना सकते हो। चलिए सिंधु घाटी सभ्यता के निर्माता की बात करें, कौन थे भाई? भूमध्य सागरी थे, सर्वाधिक माना जाता है, ये मंगोलाइड, प्रोटो एस्ट्रेलियाइड, अल्पाइन, ठीक। इसके बाद बात करें सिंधु घाटी सभ्यता की उम्र क्या है, एज क्या है, कब से कब तक चला, तो इसमें भी बहुत सारे बवाल मचे पड़े हैं, ये कब से कब तक चला, ठीक। तो इसमें हम दो चीजें मानते हैं, एक तो हमारा एनसीईआरटी, हम दो भाई पेपर देते हैं, हम तो बच्चे, हमें क्या पता क्या है, आप जो कहोगे वो मान लेंगे। लेकिन यहाँ पे बवाल मचे इसलिए क्योंकि जॉन मार्शल ने इसकी एज 3250 से 2750 ईसा पूर्व बता दी थी, 3250 से 2750 ईसा पूर्व बता दी थी। तो जॉन मार्शल का माने कि हम रेडियो कार्बन विधि द्वारा जो निकाली गई वो माने, तो हम रेडियो कार्बन सी चौदह के द्वारा सिंधु घाटी सभ्यता की जो आयु निकाली गई, जो सबके द्वारा लगभग लगभग मानी गई, वो हम मानते हैं कि 2350 से 1750 ईसा पूर्व तक चली थी। सिंधु घाटी सभ्यता 2350 ईसा पूर्व से 1750 ईसा पूर्व चली थी। लेकिन एनसीईआरटी मानता है, एनसीईआरटी मानता है 2500 ईसा पूर्व से 1800 ईसा पूर्व, ये एनसीईआरटी मानता है, ठीक, ये एनसीईआरटी मानता है। अब आप देख लो आपको कौन सा पढ़ना है कि आपको, लेकिन याद दोनों रहे, एनसीईआरटी भी याद रखना है, ये भी याद रखिए, ये भी याद करिए। तो एनसीईआरटी सिंधु घाटी सभ्यता की जो अनुमानित आयु है 2500 ईसा पूर्व से 1800 ईसा पूर्व मानता है, जबकि रेडियो कार्बन विधि द्वारा जो निकाली गई थी वो 2350 ईसा पूर्व से 1750 ईसा पूर्व मानी जाती है, ठीक, मानी जाती है। रोमिला थापर, डीपी अग्रवाल ने इसका समर्थन किया था, एनसीईआरटी वाला ये है, ठीक। विशेषताएं क्या थी भाई, विशेषताएं क्या थी सिंधु घाटी सभ्यता की, विशेषताएं क्या थी? नगरीय सभ्यता थी, विकसित सभ्यता थी, इसके बारे में मैंने बताया। एक दूसरे को जो सड़कें थी वो समकोण पर काटती थी। अब देखो भाई, कोई भी सभ्यता है, अब उस घर में आप देखो चौराहे बने हुए हैं, नालियां बनी हुई हैं, घर बने हुए हैं पक्के, घरों के दरवाजे पीछे की तरफ खुलते थे, हालांकि ये बात अलग है। लोथल ही एक ऐसा सिंधु घाटी सभ्यता का नगर था जिसमें दरवाजे आगे की तरफ खुलते थे, बाकी जितने भी सिंधु घाटी सभ्यता में शहर थे उनके दरवाजे पीछे की तरफ से खुलते। कहा जाता है कि प्रदूषण से बचने के लिए नालियां होती थी भाई, सब कुछ होता था, चौराहे होते थे। तो आप क्या कहोगे, वो नगरीय सभ्यता विकसित सभ्यता ही बोलोगे ना। तो नगरीय सभ्यता तथा विकसित सभ्यता थी, एक दूसरे को सड़कें समकोण पर काटती थी, जल निकासी का उचित प्रबंधन था, प्रदूषण से बचने के लिए मेन डोर जो होता था वो पीछे की तरफ खुलते थे, केवल एक छोड़ के, लोथल को छोड़ के। लोथल, लोथल के बारे में भी हम पढ़ेंगे, ठीक। चलिए इसके बाद बात करें हड़प्पा सभ्यता की प्रमुख नगर, ठीक, प्रमुख नगर, ठीक। हड़प्पा की बात कर लेते हैं। हड़प्पा के बारे में सबसे पहले हम बात कर लेते हैं। हड़प्पा, हड़प्पा यहां से इंपॉर्टेंट क्या है, हड़प्पा हो या मोहनजोदड़ो हो, रंगपुर हो, लोथल हो, इंपॉर्टेंट क्या बनेंगे आपके बीएड एग्जाम के दृष्टि से। ध्यान से सुन लो, इसके बाहर नहीं आएगा, फिर से बोलता हूँ मैं, बार बार बोलता हूँ इसके बाहर नहीं आएगा, इसके बाहर आएगा, इसका मतलब क्या होता है भाई, इसके बाहर नहीं आएगा। मैं माइक देख रहा हूँ कहीं डिस्चार्ज हो गया बैटरी तो फिर वॉइस बंद हो जाएगी, ठीक। सबसे पहले हड़प्पा सभ्यता कहाँ पे है, कहाँ पे स्थित है, ये आपसे पूछेगा। कब खोज की गई, किसके द्वारा की गई, बस कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट है, पॉइंट है इंपॉर्टेंट, तो मैं बता दूंगा। तो हम हड़प्पा सभ्यता की बात करें, ये पाकिस्तान के पंजाब प्रांत के, जानकारी सर्वप्रथम इसके बारे में चार्ल्स मैसन ने दी थी, ये तो मैंने पहले ही बता दिया था। कहां स्थित है? पाकिस्तान के पंजाब प्रांत के मांटगोमरी जिले में। मांटगोमरी जिले में किस नदी के किनारे स्थित है, यह भी याद रखना, रावी नदी। तो हड़प्पा सभ्यता पाकिस्तान के पंजाब प्रांत के मांटगोमरी जिले में किस नदी के किनारे स्थित है? रावी नदी के किनारे स्थित है। किसने खोज की थी? राय बहादुर दयाराम साहनी ने। किसने खोज की थी? खोज किसने की थी याद रखिएगा, ये लिख लीजिए, मैंने लिखा नहीं है, दयाराम साहनी।
दयाराम साहनी ने खोज की थी। कब की थी ये भी याद रखिएगा, 1921 में। तो हड़प्पा सभ्यता की खोज दयाराम साहनी, राय बहादुर दयाराम साहनी पूरा नाम, 1921 में। कहाँ है? पाकिस्तान के पंजाब प्रांत के मांटगोमरी जिला में। यहाँ पर बुनकरों के आवास, वृत्ताकार चबूतरे, गेहूं और जौ के साक्ष्य देखने को मिले थे। इसके अलावा आर सैंतीस नामक एक बड़ा कब्रिस्तान भी हड़प्पा सभ्यता से पाया गया था। तो फिर से मैं बोलना चाहूंगा, सर्वप्रथम जानकारी हड़प्पा सभ्यता के बारे में किसने दी थी? चार्ल्स मैसन ने दी थी। इसके अलावा सर्वप्रथम जानकारी चार्ल्स मैसन ने दी थी, ये याद रखेगा। इसके अलावा इसकी खोज उत्खननकर्ता कौन थे? राय बहादुर दयाराम साहनी इसकी खोज और उत्खननकर्ता थे। 1921 में इसकी खोज की गई थी, याद रखिएगा। रावी नदी के किनारे स्थित है, ठीक, रावी नदी के किनारे स्थित है। राय बहादुर दयाराम साहनी ने इसकी खोज की थी। मोहनजोदड़ो की बात करें, मोहनजोदड़ो का सबसे पहला क्वेश्चन यही बनता है, इसका शाब्दिक अर्थ क्या होता है? तो मोहनजोदड़ो का शाब्दिक अर्थ होता है मृतकों का टीला। मृतकों का टीला क्या होता है? मृतकों का टीला मोहनजोदड़ो शब्द का शाब्दिक अर्थ होता है, ठीक। अब यहाँ पे बात करें मोहनजोदड़ो की खोज कब हुई थी? कब हुई थी याद रखिएगा, कब खोज की गई थी? 1922 में। 1922 में किसने की थी? इसकी खोज की थी राखल दास बनर्जी ने। राखल दास बनर्जी ने। ये पाकिस्तान के सिंध प्रांत के सिंधु नदी के किनारे लरकाना जिले में स्थित है। सिंध प्रांत के सिंधु नदी के किनारे जो आपका हड़प्पा था वो रावी नदी के किनारे था, और अगर जो मैं बात करूं इसकी मोहनजोदड़ो की, तो ये सिंधु नदी के किनारे है लरकाना जिले में। 1922 में राखल दास बनर्जी ने इसकी खोज की थी। यहाँ पर स्नानागार देखने को मिला था। स्नानागार ऐसा नहीं, स्नानागार भाई बहुत बड़ा स्नानागार था, पता नहीं कितने लोग नहाते रहे होंगे, पचास गुणे बीस फीट का। आप सोच लो कितने बड़ा स्नानागार था। सबसे बड़ा सार्वजनिक स्थल भी यही माना जाता है मोहनजोदड़ो का स्नानागार, सबसे बड़ी इमारत, ठीक है, माना जाता है। और सबसे बड़ा सार्वजनिक स्थल, सॉरी सबसे बड़ी इमारत की बात करें अन्नागार। क्वेश्चन पूछा जाता है मोहनजोदड़ो का सबसे बड़ा इमारत कौन सा था? तो अन्नागार, जहां पे अन्न रखे जाते थे। और सबसे बड़ा सार्वजनिक स्थल स्नानागार। यहां से देखो पशुपतिनाथ की मूर्ति मिली थी, यानी कि वो पशुपतिनाथ की पूजा करते थे। नृत्य करती हुई महिला की मूर्ति मिली थी। हाथी का कपालखंड, विश्वविद्यालय के भवन भी यहाँ से पाए गए थे, विश्वविद्यालय के भवन भी पाए गए थे, और सूती कपड़े के साक्ष्य भी यहाँ से देखने को मिले थे। यह तो हो गया मोहनजोदड़ो की बात, ये तो हो गया मोहनजोदड़ो की बात, ठीक। अब आते हैं हम चुंदड़ो। चुंदड़ो की बात करें, यहां से देखो इसकी खोज किसने की थी? एम जी मजूमदार। किसने की थी? एम जी मजूमदार ने चुंदड़ो की खोज की थी। एम जी नानी गोपाल मजूमदार, इनका नाम था नानी गोपाल मजूमदार ने कब की थी? 1931 में। कब की थी? 1931 में की थी, ठीक। यह पहला ऐसा नगर है जहां कोई दुर्ग नहीं पाया गया। दुर्ग क्या होता है भाई? हम यहाँ पे अगर जो घर बना रहे हैं, घर के चारों तरफ एक मजबूत मोटी मोटी दीवारें बना दे रहे हैं, तो एक दुर्ग का काम करेगा, हमारी रक्षा करने का काम करेगा। तो यहाँ पे कोई दुर्ग नहीं पाया जाता था, ठीक। ऐसा पहला नगर कौन सा था जहां पे कोई दुर्ग नहीं पाया जाता था? चुंदड़ो, ठीक।
यहां से मनके, मनका क्या होता भाई, हम जो कॉइन्स यूज करते हैं कुछ भी खरीदने के लिए, तो यहां से मनका, वही मनका होता था। यहाँ पे सीप तथा मुद्रा बनाने के कारखाने भी पाए जाते हैं। एक ऐसा मात्र स्थल जहां वक्राकार ईंटें भी पाई जाती हैं, ठीक है, ठीक है। तो वक्राकार ईंटें कहां से पाई जाती है? चुंदड़ों से। चुंदड़ों की खोज कब की गई? उन्नीस सौ इकतीस में। किसके द्वारा की गई? एम जी मजूमदार, ठीक है, एम जी मजूमदार। कौन सा ऐसा पहला स्थल है जहां पर कोई दुर्ग नहीं पाया जाता? चुंदड़ो, ठीक। बस लोथल की बात करें, लोथल बहुत इंपॉर्टेंट है। लोथल इसलिए इंपॉर्टेंट है <coughs> ठीक है, लोथल देखो भाई, जहां पर भी मनके बनाने के कारखाने होंगे याद रखिएगा जरूर वो एक औद्योगिक नगर होगा, ठीक है। चलिए अब बात करें यहाँ पे लोथल की। उन्नीस सौ सत्तावन में इसकी खोज की गई थी एस आर रॉय के द्वारा। किसके द्वारा? एस आर रॉय या रंगनाथ रॉय, रंगनाथ रॉय याद रखिएगा, रंगनाथ रॉय याद रखिएगा, रंगनाथ रॉय के द्वारा इसकी खोज की गई थी। किसके द्वारा? लोथल की रंगनाथ राय के द्वारा उन्नीस सौ सत्तावन में इसकी खोज की गई थी, ठीक है। उत्खनन किया था रंगनाथ रॉय ने उन्नीस सौ सत्तावन में। किस नदी के किनारे स्थित है? इंपॉर्टेंट है, गुजरात में स्थित है लोथल और भोगवा नदी के। बस इससे ज्यादा बीएड में आपका क्या पूछेगा, देखो मैं फिर से बता दूं, यह हड़प्पा सभ्यता का सबसे बड़ा बंदरगाह है, यह पश्चिम एशिया का व्यापार होता था, ठीक है। क्यों, कैसे पता चला पश्चिम एशिया का व्यापार होता था? क्योंकि यहाँ पर फारस की मुद्रा देखने को मिल गई ईरान की, ठीक। पक्के रंग में रंगे हुए पात्र पंचतंत्र की चालाक लोमड़ी के साक्ष्य मिले। इसके अतिरिक्त जहाज का डकयार्ड बाट माप तौल के साक्ष्य भी मिले। तो लोथल से आपके बीएड एग्जाम में देखो क्वेश्चन क्या पूछेगा। पहला क्वेश्चन, खोज किसने की थी? रंगनाथ रॉय ने की थी। कब की थी? आपका उन्नीस सौ सत्तावन में। किस नदी के किनारे है? भोगवा। किस जगह पे है लोथल? गुजरात। सबसे बड़ा बंदरगाह कहाँ पे? लोथल में, ठीक। और बस इतना ही पूछेगा। इसके अलावा बीएड में आपका लोथल से अगर जो कुछ आता है तो कुछ भी नहीं पूछेगा, ठीक। इसके अतिरिक्त जहाज का डकयार्ड, भाई जब बंदरगाह है तो डकयार्ड तो बरामद ही होगा। बाट माप व साक्ष्य, यानी कि कह सकते हैं लोथल एक प्रकार से औद्योगिक नगर था। कैसा था? औद्योगिक नगर था। तो याद रखोगे ना, लोथल की खोज कब हुई? उन्नीस सौ सत्तावन। है किसने कही? रंगनाथ रॉय ने। कहाँ पे है? गुजरात। गुजरात के भोगवा नदी के किनारे स्थित है। हड़प्पा सभ्यता का सबसे बड़ा बंदरगाह कहाँ पे स्थित था? लोथल में, ठीक। यहाँ से पश्चिम एशिया का व्यापार भी होता था, ठीक है। चलिए आगे चलें, हम बात करें कालीबंगा। कालीबंगा की बात कर लेते हैं। कालीबंगा भी इंपॉर्टेंट है आपके लिए, कालीबंगा भी इंपॉर्टेंट है आपके लिए, ठीक। कालीबंगा की बात कर लेते हैं। एक घोष ने खोज की थी इसकी, कालीबंगा। कालीबंगा स्थित कहाँ है इसके बारे में जान लेते हैं। कालीबंगा से क्वेश्चन पूछा जा सकता है, शाब्दिक अर्थ क्या होता है भाई? कालीबंगा है ना, कालीबंगा का शाब्दिक अर्थ याद रखिएगा, इसका शाब्दिक अर्थ होता है काली चूड़िया, काली चूड़िया, ठीक। कालीबंगा का शाब्दिक अर्थ काली चूड़िया। इसकी खोज किसने की थी? ए घोष, अमलानंद घोष, याद रखिएगा पूरा नाम इनका यार, अमलानंद घोष।
अमलानंद घोष ने उन्नीस सौ तिरपन में इसकी खोज की थी कालीबंगा की। ठीक, चलिए कहाँ है ये आपका, कहाँ पड़ता है देखिए बताइए, कालीबंगा कहाँ, ये किस नदी के किनारे, अगर जो आपसे पूछे तो क्या बताओगे, ये किस नदी के किनारे है? घंगर, घग्गर नदी के किनारे, घग्गर नदी के किनारे कालीबंगा स्थित है। यहाँ पर जोते गए खेतों के साक्ष्य मिले थे, जोते गए खेतों के साक्ष्य कहाँ से मिले थे? कालीबंगा से। कहाँ से? कालीबंगा से जोते गए खेतों की साक्ष्य हमें देखने को मिले थे। ठीक है, याद रखिएगा। इसके अलावा अगर जो हम बात करें, इसके अलावा बात करें, यह पहला स्थल है जहां कच्चे ईंटों के मकान मिले थे। क्या कच्चे ईंटों के मकान कहाँ से मिले थे? कालीबंगा से। कालीबंगा से हमें कच्चे ईंटों के मकान देखने को मिले थे। ठीक, चलिए इसके अलावा का जो मैं बात करूं, इसके अलावा मैं बात करूं, ये कहाँ पड़ता है? ये हनुमानगढ़ में पड़ता है। ठीक है, हनुमानगढ़ याद रखिएगा कि कालीबंगा जो पड़ता है वो हनुमानगढ़ में पड़ता है। इसके बाद प्राचीन सरस्वती इसको बोलते हैं, घग्गर नदी को, इसको हम प्राचीन सरस्वती भी बोलते हैं, प्राचीन सरस्वती भी बोलते हैं कालीबंगा, ये घग्गर नदी को। ठीक, और ये पहला स्थान जहां पे कच्चे ईंटों के मकान पाए जाते हैं। यहाँ से जोते गए खेतों के साक्ष्य कहाँ से मिले? जोते गए खेतों के साक्ष्य कालीबंगा से मिले। हल के निशान कहाँ से मिले? कालीबंगा से। अग्निकुंड कहाँ से मिला? कालीबंगा से। अलंकृत ईंटों के साक्ष्य कहाँ से पाए गए? ये कालीबंगा से पाए गए। इतना सारा चीज आपको कालीबंगा से याद रखना है। ठीक है, इतना सारा चीज कालीबंगा से याद रखना है। और भी बहुत सारी चीजें थी, जैसे तीन युगल शवादान, तीन प्रकार के शवादान के साक्ष्य कहाँ से मिले? कालीबंगा से देखने को मिले थे। ठीक है, यहाँ से कच्ची ईंटों के मकान के साक्ष्य मिले थे। ठीक, चलिए आगे बात करें, दाह संस्कार के साक्ष्य भी कालीबंगा से देखने को मिले थे। हम धौलावीरा की बात कर लेते हैं। धौलावीरा, धौलावीरा इंपॉर्टेंट है, धौलावीरा इंपॉर्टेंट है आपके लिए। धौलावीरा की बात करें, उन्नीस सौ सड़सठ अड़सठ में इसकी खोज की गई थी। किसके द्वारा? जेपी जोशी यानी कि जगपति जोशी के द्वारा। क्या? जगपति जोशी, जगपति जोशी के द्वारा इसकी खोज की गई थी। ठीक, जल प्रबंधन की प्रणाली के साथ मिले। और अगर जो बात करें हम इसके अलावा रंगपुर का, रंगपुर भी याद रखिएगा, रंगनाथ राव ने खोज की थी और रंगपुर से हमें प्राचीनतम चावल के साक्ष्य भी देखने को मिले थे। रंगपुर से हमें प्राचीनतम चावल के साक्ष्य भी देखने को मिले थे। अगर जो हम धौलावीरा की बात करें, धौलावीरा याद रखिएगा कि संपूर्ण सैंधव सभ्यता का सबसे सुंदर नगर माना जाता है। संपूर्ण सैंधव सभ्यता का सबसे सुंदर नगर कौन माना जाता है? धौलावीरा। अब बात करें धौलावीरा की खोज किसने की थी? जगपति जोशी ने। कब की थी? उन्नीस सौ सड़सठ अड़सठ में। किसके साक्ष्य मिले थे? जल प्रबंधन के बेहतरीन साक्ष्य मिले थे, बेहतरीन साक्ष्य मिले थे। ठीक, इसके अलावा रंगपुर की खोज किसने की थी? रंगनाथ राव ने। रंगपुर की खोज किसने की थी? रंगनाथ राव ने। अब आइए अगर जो हम और बात करें राखीगढ़ी।
एक और स्थल था राखी गढ़ी। राखी गढ़ी की खोज कब की गई ये आपसे पूछे तो याद रखिएगा राखी गढ़ी की खोज उन्नीस सौ सतानवे में हुआ था, उन्नीस सौ सतानवे अट्ठानवे में कह सकते हो, ठीक। इसकी खोज किसने की थी? अमरेंद्र नाथ ने, अमरेंद्र नाथ ने, ठीक है। रोपड़ की खोज किसने की? बीबी लाल ने। तो ये सारी चीजें याद रखिएगा। अब आइए हम चलेंगे वैदिक सभ्यता में। वैदिक सभ्यता जिसको बोलते हैं आर्यों की सभ्यता, ठीक है, आर्यों की सभ्यता। इसका सर्वमान्य काल की बात करें, ऋग वैदिक, ये आर्यों की सभ्यता दो भागों में बांट के हम पढ़ते हैं। इसका टोटल काल की बात करें 1500 ईसा पूर्व से 1500 ईसा पूर्व से ये 600 ईसा पूर्व तक चला। क्या आपका वैदिक सभ्यता। और वैदिक सभ्यता को हम दो भागों में बांट के पढ़ते हैं, एक तो ऋग वैदिक काल, एक तो उत्तर वैदिक काल। ऋग वैदिक काल के टाइम पीरियड की बात करें ये 1500 ईसा पूर्व से 1000 ईसा पूर्व तक चला और उत्तर वैदिक काल 1000 ईसा पूर्व से 600 ईसा पूर्व तक चला। याद रखिएगा वैदिक सभ्यता जिसको हम आर्यों की सभ्यता बोलते हैं, ठीक, जिसको हम आर्यों की सभ्यता बोलते हैं, इसका इसको दो भागों में बांट के पढ़ते हैं, एक तो ऋग वैदिक काल, एक तो उत्तर वैदिक काल। ऋग वैदिक काल 1500 ईसा पूर्व से 600 ईसा पूर्व तक चला, उत्तर वैदिक काल छह एक हजार ईसा पूर्व से 600 ईसा पूर्व तक चला, ठीक। अब आप जीके अगर जो कोचिंग नहीं किए हो ना, तो अब आप बुक से भी पढ़ोगे तो आपको पढ़ने में मजा आएगा। वेदों की बात करें, आपको ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद, अथर्ववेद के बारे में मैंने पढ़ा दिया। याद रखिएगा ऋग्वेद, सामवेद जब यजुर्वेद, ये तीन वेद मिलते हैं तो इनको वेदत्रयी बोलते हैं। वेदत्रयी किसे बोलते हैं? तीन वेदों को बोलते हैं। जब तीन वेद मिलते हैं, ऋग्वेद, सामवेद और यजुर्वेद, तो ये हमारे वेदत्रयी कहलाते हैं। आर्यों के निवास स्थान की बात करें तो आर्य के बारे में अलग अलग लोगों का अलग अलग कथन है। सर्वमान्य की बात करें, सबसे ज्यादा जो माना जाता है, ये माना जाता है सबसे ज्यादा, सबसे ज्यादा माना जाता है मैक्स मूलर के कथन के अनुसार। मैक्स मूलर ने कहा था कि आर्य भाई भारत में कहाँ से आए थे? आर्य जो भारत में आए थे ये मध्य एशिया से आए थे। कहाँ से आए थे? मध्य एशिया से। कहाँ से? मध्य एशिया से आए थे आर्य भारत में, ठीक है, मध्य एशिया से आए थे। इसके बाद दयानंद सरस्वती ने कहा था कि आर्यों का आगमन तिब्बत से हुआ था। सारे कथन याद रखिएगा। बाल गंगाधर तिलक ने कहा था उत्तरी ध्रुव से आर्य आए थे भारत में। सप्त सिंधु प्रदेश ने कहा से आए थे, किसने कहा था? डॉक्टर अविनाश चंद्र। डॉक्टर अविनाश चंद्र। ये आर्यों के मूल निवास स्थान के बारे में यहाँ पे अलग अलग लोगों के अलग अलग कथन है, ठीक है, अलग अलग कथन है, ठीक है। देखिए वैदिक सभ्यता की बात करें अगर जो हम, तो इसका उल्लेख हमें वेदों में देखने को मिल जाता है, इसलिए इसे वैदिक सभ्यता बोलते हैं, ठीक। और इसके संस्थापक कौन थे? आर्य थे, जो आर्य आके भारत में बसे थे। और सबसे अधिक कथन माना जाता है मैक्स मूलर। तो क्वेश्चन डायरेक्ट आता है भाई, मैक्स मूलर के अनुसार आर्यों का निवास स्थान कहाँ था? तो मध्य एशिया, मध्य एशिया, मध्य एशिया, ठीक है। अब इसको दो भागों में बांट के हम पढ़ेंगे, ऋग्वैदिक काल, उत्तर वैदिक काल। बाकी आ, सारी चीजें वेद इसी में आता है वैदिक सभ्यता के अंतर्गत, लेकिन वेद जो कि है हमने आपको पहले ही पढ़ा दिया, वेद उपनिषद, तो इसलिए यहाँ पे हमारा ये वैदिक सभ्यता भी खत्म हो जाता है, यहाँ पे वैदिक सभ्यता भी खत्म हो जाता है। अब हम पढ़ेंगे जैन धर्म, बौद्ध धर्म, जैन धर्म, बौद्ध धर्म। कल हम जो हमारी जो क्लास होगी इसमें हम जैन धर्म, शैव धर्म और वैष्णव धर्म और बौद्ध धर्म, ठीक है, और बौद्ध धर्म, इन सब सारे जो भी धर्म है, जो भी धर्म है, क्या बौद्ध धर्म मैंने नहीं दिया क्या इसमें भाई? हैं, क्या मैंने बौद्ध धर्म नहीं लिखा है? चलो नहीं लिखा तो भी हम देख लेंगे। हम कल धर्म के बारे में पढ़ेंगे और जैसे ही हम धर्म खत्म करेंगे, धर्म खत्म करेंगे, ईसाई धर्म, ठीक है, तो हम उसके बाद आ जाएंगे छठी शताब्दी ईसा पूर्व, यानी कि महाजनपदों के उदय में। महाजनपदों के उदय के बाद हम आगे मौर्य साम्राज्य, जो भी चीजें आगे आएंगी हम उनको उसी तरीके से मगध साम्राज्य में एंटर करके पढ़ते चले जाएंगे। ठीक, तो पढ़ते रहिए, मस्त रहिए। ये थी आज के सेकंड डे की क्लास हिस्ट्री की, तो I hope अच्छे से समझ में आएगा, अच्छे से चीज़ें पढ़ने में आप मजा भी आएगा आपको जब आप लूसेंट की बुक खोल के पढ़ोगे या फिर कोई और बुक भी खोल के पढ़ोगे। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। बाय बाय, जय हिंद, जय भारत।